तो गाइस क्या आप अपनी फेसबुक आईडी को डिलीट करना चाहते हैं? वो कैसे कर सकते हैं? आज की इस वीडियो में आपका दोस्त कपिल बताऊंगा कि कैसे आप अपनी फेसबुक आईडी को परमानेंटली डिलीट कर सकते हो। तो गाइस अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, जिससे आने वाली कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको वहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे देखो सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, इस सेटिंग के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक कर देंगे इसके बाद गाइस आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट सेंटर का सबसे फर्स्ट में ही, तो यहाँ पर इसको टाइप कर देना है। अकाउंट सेंटर पर आप, आप आ जाएंगे। यहाँ पे गाइस अब आपको यहाँ पे देखो पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद क्लिक कर देंगे तो उसके बाद नीचे और ऑप्शन मिलेगा पर्सनल डिटेल्स, इस पर्सनल डिटेल्स वाले ऑप्शन में क्लिक कर देंगे। आपको यहाँ पे आपका नंबर और डेट ऑफ बर्थ लिखी आएगी। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, तो आपको अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पर क्लिक कर देना है। अब आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, यहाँ पे देखो मेमोरलाइज मेमोरलाइजेशन एंड डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन, तो यहाँ पे हम डिलीटेशन में क्लिक कर देंगे, सेकेंड ऑप्शन जो है। इसके बाद हम अपनी आईडी चूज़ करेंगे, आईडी पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे दो ऑप्शन और मिलेंगे, डीएक्टिवेट अकाउंट या डिलीट अकाउंट। डीएक्टिवेट अकाउंट का ये होता है कि आप कुछ दिन के लिए अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप फर्स्ट ऑप्शन चूज़ कर लीजिए। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ कैसे आप अपने डिलीट अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। तो सेकंड ऑप्शन है डिलीट अकाउंट। इसके बाद अब आपको क्लिक करना है कंटिन्यू पे। आपका जो है आईडी यहाँ पे परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे इसका कोई भी सेक्शन चूज़ कर लीजिए किस टाइप से आप आईडी को डिलीट, क्यों आईडी डिलीट करना चाहते हो। मैं यहाँ पे no longer find Facebook useful कर देता हूँ एंड यहाँ पर हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब हमसे पूछ रहा है कि आपका जो आईडी है वो फेसबुक से अलग हो जाएगा, तो हाँ ठीक है, हम करना ही चाहते हैं। तो यहाँ पे फिर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे एक बार फिर से मांग रहा है तो नीचे आना है, कंटिन्यू पे यहाँ पे आपको फिर से क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखो अब आपसे ये पूछ रहा है कि आपका जो आईडी का है पासवर्ड क्या है, तो वो पासवर्ड यहाँ आपको टाइप करना पड़ेगा। मैंने पासवर्ड को अपना कॉपी की हुआ है यहाँ पे। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब आपका जो आईडी है ये देखो डिलीट करने के लिए आ चुका है। तो यहाँ पे देखो आपका जो आईडी है तीस दिन तक डिलीट नहीं होगा, उसके बाद ये डिलीट हो जाएगा ऑटोमेटिकली अगर आप इसको लॉगिन नहीं करते हैं तो। तो यहाँ पर डिलीट अकाउंट को क्लिक कर देंगे, हमारा जो अकाउंट है वो डिलीटेशन की प्रक्रिया में चला जाएगा। इसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा जब तक ये पेज रिलोड हो रहा है, थोड़ा सा हम वेट कर लेंगे। ये देखो आपको सामने से दिख रहा है, सारी चीज़ें आपके पास लाइव प्रूफ में दिखाई दे रहा हूँ गाइस। आप में इसमें कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करने वाला है कैसे हम आईडी को डिलीट करेंगे, क्योंकि आज का ये वीडियो उसी टॉपिक पर था कि हम आईडी को डिलीट कैसे कर सकते हैं। अभी देखो मैं इसको क्लियर करके दिखाता हूँ हमारी आईडी डिलीट हुई है नहीं। फेसबुक को ओपन कर लेंगे, यहाँ पे देखो फिर से देखो हमारी जो आईडी है ना बिल्कुल आसान तरीके से डिलीट हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।